अमेडिकल की जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखेंगे लाइक, से घंगरो रेंगे उत्ता जाथ हमारा हौसला बनेगा और हम जो है वीडियो जो है बनाते रहेंगे अपना प्यार बनाए रखें लाइप सियर सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर डबाएं थेंक यू सू मच 27 degrees का एंगल है ठीक है देखिए सबसे पहले कोई भी वज़न अपने कंधों से उपर मत रुठाना पुषप नहीं लगाने है आपको डंबल वाली एक्साइज नहीं करने हैं यतना याद रहेगा कोई भी वज़न कंधों से उपर नहीं पुषप नहीं डंबल वाली एक्साइज नहीं ठीक है सब्सक्राइब पावडर लिखाऊगा एक बलटी गरम पानी में तीन से चार चब पाउडर डालकर अपनी कौनी की सिखाई करो अच्छे से, दोना कौनी होगी, ठीक है, सिखाई करने के बाद एक ट्यू लखाऊगा, उस ट्यू से मालिश कीजिए, मालिश करने के बाद अब अब एल्बो कर पहने के बाद इदा आ जाएगे, ऐसे अपना कंदा लगाईए साथ रहना चाहिए, ठीक है, ऐसे स्ट्रिक्ए ज़े और इसे एसे करके प्रेस, ठीक है, ठीक हिए, 30 सेगिंड तक प्रेस करके रखेंगे, फिर लूज चुटेंगे, फिर ऐसे 30 सेगिंड तक और रखेंगे, ठीक है, डेली सुबा शान दोना हात हो कम से कम 50-50 बार नीचे पहर कंदह Y तो नीचेक हुआ हैं यहां इस वालह एक्सराइज करनी ऑप एसाना चाहिए सो यह सिदा रहना चाहिए कंद नीचे कंद हरो इकंद करने अपका यह कंद्र साइड में जाना है यह गंधा आपको ऐसे करके नीचे धबाना थीक है चलिए दबाओ नीचे भी ऐसे ठीक है यह करके एक साइस करने है